हम करेंगे आज डिसकस क्लास 10 के सभी फॉर्मुलास पर जो भी आपके क्लास 10 में ठीक है ताकि आप जब भी आपके टेस्ट हो या फिर आपके एक्जाम हो तो आप इस वीडियो को जरूर देखें ताकि आपके सारे डाउट तो सारे फॉर्मुलास आपके माइंड में रहें ठीक है तो लुक एट ग्लाइंस सो स्टार्ट करते हैं देखिए गाँ सिर्फ और सिर्फ आपके थ्री फोर्मुलास है जो आपके हटे सिर्फ और सिर्फ थ्री फोर्मुलास और आप देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि कितना कम चीज़ बस आपका महां से एक्जाल करते हैं chapter 1 से रियल नंबर्स में हमारे पास पहला जो फोर्मुला है HCF इन् सब कुछ रहेगा तो यह आपका 2021 एक्जाम में नहीं आने वाला A is equal to BQ plus R, 0, R की value होगी 0 से B के बीच में होगी ठीक है और chapter number 2 की बात करते हैं तो means पहला formula आपका यह हटा है, chapter number 2 polynomials की बात करते हैं, polynomials में हमारे पास जो dividend होता है, quotient into divisor plus remainder जो हम division करते थे, वो आपका 2021 सेशन में नहीं आने वाला है तो आपका यह second formula हो गया है, total four formula जट है, four दो यह हो गए, दो और है, ठीक है, so chapter number 2 में ही बात करते हैं अगर आपके पास polynomial है, ax square plus bx plus c, तो alpha बीटा अगर zeros आते हैं तो दो formula's बनते हैं, sum of zeros and product of zeros, sum of zeros क्या होंगे, alpha plus betas, sum है न, तो minus b upon a, इसको minus कर दो, minus b upon a और product of zeros क्या हो जाएगा, हमारे पास c upon a, c upon a, ठीक है, तो हमारे पास यह क्या हो जाएगा, polynomial हो जाएगा, अगर हमारे पास दो ही root है अगर suppose हमारे पास कुछ ऐसी equation है, let's say, sorry, this one is ax cube plus bx square plus cx plus d, अगर हमारे पास कोई cubic equation है, तो 3 zeros होंगे, 3 roots होंगे, तो हमारे पास alpha plus beta plus gamma is equal to क्या हो जाएगा, minus b upon a, और इसको क्या बोलते हैं, sum and product of zeros, क्या हो जाएगा, हमारे पास c, y, देखिए, रियाद करने की trick है, minus, plus, minus, minus b y a, plus c y a, minus d y a, ठीक है, और product of zeros हमारे पास क्या होगा, minus d y a, किसका, अगर हमारे पास cubic equation है, ठीक है, तो minus b y a, plus c y a, d y a, आप कोई चीज़ याद रखनी होगी, so, अब हम बात करते हैं, chapter number 3 पर, so, hope so, आपको ये picture पसंद आई होगी, so, this is, ये कौन है, आप मुझे comment box में जरूर बताना, ठीक है, so, this is fun part, but, आपका भी exam और test preparation के लिए, अगर आप formula याद करने हैं, तो, please, आप पढ़ाई पर दियान दीजिए, chapter number 3 के अगर बात करते हैं, तो, chapter number 3 आपके पास है, pair of linear equation in two variables, means, आपके पास, जो linear equation होगी, means, linear equation means, x और y है, उसकी degree कितनी होने It means, हमारे पास, जो line है, वो क्या कर रही है, intersect कर रही है, देखो, confuse नहीं होना, अगर सोचू जरा, अगर equation same नहीं आएगी, it means, line intersect करेगी, line अगर कटेगी, मैं आपको समझा देता हूँ, यहाँ पर, it means, आपके पास, suppose, एक line यह रही, और एक line यह रही, तो, line अगर intersect करेगी और intersect करेगी, तो हमारे पास क्या आएगा, unique solution आएगा, it means, solution क्या होगा, consistent, आपसे exam में पूस्ता है, what is the, आपके पास equation देगा, बोलेगा, क्या equation consistent है, means, क्या equation solution दे रही है, अगर solution दे रही है, unique solution दे रही है, तो consistent होगा, means, यह हो जाएगा, अगर मैं बात कहूँ, a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2, it means, अगर दोनों लाइन बिल्कुल सेम, इसका मतलब क्या होगा, दोनों लाइन बिल्कुल सेम है, मैंने क्या कहा, कि coincident lines में, दोनों लाइन सेम होगी, न, एक लाइन ये, और दूसरी लाइन भी से की उपर चली जाएगी, तो क्या हो जाएगा, infinite minus solution, क्योंकि जो पहली equation हो, दूसरी पर dependent है, दूसरी equation हो, पहले पर dependent है, तो हम dependent consistent solution बोलेंगे, आप से exam में पूछे जाती है, consistent और inconsistent words, please focus करिए इन चीज़ों पे, कभी-कभी आप को सुनने को नहीं मिलते हैं, बट यह चीज़े important है, आप बोड़ के exam देखे, उठा के देखे, अगले बार बात करते हैं, a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2, अगर ऐसी चीज़े आती है, means, आपके ये दोना lines, आगे का portion अगर आपका equal है, बट constant c1, c2 आपके पस equal नहीं है, तो हमारे पस line कैसी होंगी, parallel lines होंगी, आपको school में बताया गया होगा, कि एक line ऐसी है, दूसरे नहमर पस कैसे बनने वाली है, बिल्कुल parallel बनने वाली है, क्या हमें कोई solution मिलेगा, क्या कोई ऐसा point मिलेगा, जहांपे 100 y की value मिलेगी, नहीं मिलेगा, इसका मतलब ये क्या होगे, no solution, मतलब क्या होगे, हमारे पास ये inconsistent होगया, ठीक है, और एक हमारे पास formula होगा, speed is equal to distance upon time, जहा now discussed the chapter number 4, that is quadratic equation, quadratic equation पता है, जिसके root variable का अगर degree 2 है, तो हमारे पास वो क्या होती है, quadratic equation होती है, means x square होँआ पर possible होना चाहिए, but condition क्या है कि a है, वो 0 नहीं होना चाहिए, अगर suppose a 0 हो गया, तो तो linear बन जाएगा, तो हमारे पास ये 0 नहीं होना चाहिए, कोई कुछे quadratic, तो ये बोलना, साथ में ये जरूर बोलना, quadratic formula आपको पता है, x is equal to minus b plus minus, root में b square minus 4ac upon 2a, ठीक है, इस formula को जरूर याद रखे, जहां पे b square minus 4ac क्या होता है, d होता है, d को क्या बोलते है, discriminant बोलते है, d को क्या बोलते है, discriminant बोलते है, और d के हमारे पास 3 cases होते है, अगर सोचो, d की real roots आएंगे, two distinct real roots, ठीक है, अगर मेरे पास suppose d is equal to zero आगया, means आपका ये वाला पार्ट है, गायव हो गया, तो बचेगा क्या आपके पास, minus b upon 2a, साथ में plus minus, यहापे कौन होगा, zero होगा, तो दोनों value से हम आने वाली, it means अगर zero होगा, तो two equal real roots होगे, और d की value अगर suppose zero से आती है, तो अगर मैं कह रहा हूँ, suppose मैं आपको दिखा दूँ, d की value अगर suppose zero से less than i, मतलब minus 5 i, तो यह हम class number 11 में पढ़ेंगे, कि यह चीज़ होती क्या है, यह हमारे पास कुछ नहीं, root 5 iota होता है, क्योंकि यह हमारे पास real roots नहीं होगे, यह हमारे पास imaginary numbers बन जाएंगे, इसके discussion हम class number 11 में करने वाले हैं, so don't worry about that, so आपको तीन कैसी जाद रखने है, two distinct real roots, two equal real roots, no real roots, ठीक है, अब हम बात करते है, chapter number 4 हो चुका है, तो chapter number 5 पर, बाकी chapter number 4 में से कुछ भी delete ऐसा नहीं हुआ है, जो आपको यहां से कह सके कि हाँ चीज़े delete हुई है, मैं बात करता थोड़ा सा speedly चल रहा है, बट यह quick revision है, और आपको revision करना ही चाहिए, हर एक test से पहले, इसलिए आप अपने वीडियो को आप download करके रखिएगा, YouTube से, या फिर आप अपने friends के साथ share ज़रूर कीज़ेगा, ऐसे videos को, क्योंकि काफी important videos है यह, so chapter number 5 हमारे पास arithmetic progression है, जो आप AP जिसको नाम से famous है, हम AP AP करके बोलते रहते हैं, so उसमें हमारे पास गिने चुने दो formula हैं, बट उसको तीन formula हम convert किया गया, AN, AN क्या है हमारे पास, A1 प्लस N-1 into D, AN क्या हमारे पास last term होती है, अगर कोई AP है तो उसके last term क्या होती है, AN होती है, A1 क्या होता है, first term, N is equals to number of terms, और D हमारे पास क्या होता, common difference, लेको D हमारे पास कैसे निकलता है, अगर सपोज A1, A2, A3, अगर हमारे पास कोई एक AP है, तो A2 minus A1, A3 minus A2, ऐसे तो निकलता है D, ठीक है, so last term, first term, number of terms, और SN क्या होता है, एक formula, sum of N terms, अगर कोई AP का N terms का sum निकालना हो, तो N by 2 into में first term plus last term, य lesson क्या हो जाएगा, मेरे पास N by 2 bracket 2 A plus में N minus 1 into में D, यह हमारे पास एक complete formula यह भी है, और यह भी दोनों बाते हमारे पास same है, इस formula को use तब करेंगे, जब हमारे पास first term और last term given हो, इस formula को use तब करते हैं, जब हमारे पास first term हो, second term हो, third term हो, fourth term हो, please be clear with that, please अपने concepts clear रखो, बा आपके 2021 exam में दो theorem's नहीं आने वाली, that is 6.4 and 6.9, आप देख लीजिएगा, जो की area वाली theorem है, area of similar triangles है, अगर हमारे पास ratio square का side का square की गुल होता है, वो, और एक आपकी, जो converse of, आपकी Pythagoras theorem है, ठीक है, इस दो theorem's नहीं आएंगी आपके, इस 2021 exam के अंदर, बाकी आपकी सार सारी theorem's आने वाली है, मैं सभी theorem's को discussion नहीं कर सकता, similarity, congruency, आप सभी चीज़े देखेएगा, बीपीटी जोराम आती है, बीपीटी को थेल्स बोलते हैं, side angle, side, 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 angle, angle, एंगल, Pythagoras theorem, Converse of BPT, इस बाकी जितनी भी theorem's बची हमारे पास, उस सारी हमारे पास chapter number 6 में आने वाल हुआ है, तो suppose यह point आपके पास A है, और यह point आपके पास suppose B है, तो A और B के बीच में कितना distance हुआ, वो निकाल के देगा कौन distance formula, x2-x1 का square, plus y2-y1 का square, distance formula, section formula क्या बोलता है, section formula कह रहा है कि आपके पास, suppose मैंने बीच में से कहीं से divide कर दिया, ठीक है, section formula क्या बोल रहा है, suppose मैंने आपके पास एक point ले लिया, यहाँ पे x, यह point, इस वाले point का coordinate में रपास x और y है, तो यहाँ से लेक कि यहाँ तक आपके पास suppose m1 है, और यह हमारे पास m2 है, यह ratio है, तो क्या होता है, हमारे रपास x की वाली क्या निकल के आएगी, m1 x2 plus m2 x1 upon में m1 plus m2, हाना, m1 x2, m2, x1 और m1 plus m2, ऐसे ही y की value निकल के आएगी, m1 y2 plus m2 y1 divided by m1 plus m2, clear with that, हना, चो आपका area of triangle, this is the third formula, जो आपके 2020, 2021 session में नहीं आ रहा है, वो यह है, area of triangle, so is equal to half of x, अबर फिर भी देख लो, x1, बाकी जेटने भी sessions हमारे पास बाके सम्मिव में आएंगे, बस जो 2021 में बच्चा पेपर दे रहा, उसमें यह formula नहीं है, because of covid-19, okay, so x1 यहाँ पर एक वैसे formula यादगरने का trick था हमारे पास, 1, 2, 3 लिखते थे हम यहाँ पर, 1 x1 लिखेंगे, तो y2 minus y3, फिर x2 लिखेंगे, तो y3 minus y1, y3 minus y1, x3 लिखेंगे, तो y1 minus y2, y1 minus y2, तो यह small trick थी हमारे पास इसको याद करने की, but unfortunately अभी आपका formula याद नहीं करना है, so do not worry about that, midpoint formula, midpoint formula क्या है, अगर suppose यह line है, blue वाली line, और मैं खहूँ आपको midpoint निकालना है, तो x1 plus x2 by 2, x1 plus x2 by 2, y1 plus y2 by 2, कुछ नहीं करना किया, मैंने, इस section formula के अंदर, मैंने जो m1 है, और जो m2 है, वो मै ratio 1 में divide कर दिया, वही तो मेरे पास midpoint हो गया, अब ध्यान से देखिए, 1 into x2, 1 into x1, 1 plus 1, यहीं बनने वाला है, m1, m2 जिखे 1, 1 put कर दो तो, तो यह हमारे पास क्या हो गया, midpoint formula, this is your chapter number 7, अब हम बात करते है, last, जो, last नहीं, sorry, important chapter की, जो की सबसे important chapter आपका पूरे mathematics में, trigonometry सारे formulas को देखो मैं एक एक revision कर तो, बिल्कुल सारे formulas मैंने ही पे cover कर रहे हैं, कुछ भी नहीं छोड़ा है, मैंने कुछ भी, sine A, sine A को हम बोलते है, sine, cosine, कभी-कभी नाम पूछ लेता है, cosine A को क्या बोलते है, cos, tangent को 10 बोलते है, cosec, secant को sec, cotangent को cot, sin square theta plus cos square theta is equal to 1 होता है, 1 plus 10 square स्क्ट कर नहीं होसी इसको बता रखेंगे उसको पता है सब्सक्राइब एंगे एक हो जाएगा मेने एक क्या हो जाएगा advising और पर clutch square, दो बार hit ही आएगा, तो c से हमारे पास क्या होता है, c से c आएगा, तो cosec-square बच्चे कहेंगेало, cose cioè बिवinkобы göstere gonna not be. यह άंक हुल, मैं यूईश कर चुके हैं उसको count नहीं करेंगे, तो theta, बचा कूण मेरे पास sex 계WHATE थीटा यह आपको समझ में आगी तो बहुत अच्छी बात है वरना फिर आप जिसे याद कर रखी है तो वैसे याद रखिएगा ठीक है तो करेंगे और सब के ऊपर क्या कर देंगे हम रूट कर देंगे सब किया कर देंगे जीरो वाइस निकालने करा तरीका था बाकि हमने लिए जो ट्रिका बता रिखा था라고 ट्रिक जॉन, लिगर यहां पर इसके इतर इतनी फिंगर से जीरो तो जीरो बाइटि जीरो बाइटि पहर इतर जाएँगे तो इसके जक्रू इतनी फिंगर है वन तो वाइटू थे इसके इतनी फिंगर से यहां पर यह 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 य जो बीच वाले एडिनिटी होगी B upon H, वो क्या होगा, cos theta, जो लास्ट एडिनिटी होगी, वो क्या होगी, 10 theta, तो sin यह होगा, cos 10, नीचे नीचे स्टाट करें, तो cosec, sec, quote, हाना, तो cosec क्या हो जाएगा, ultra, sign का ultra, h upon p, sec theta, b upon h का ultra, हाना, h upon b, और 10, quote theta क्या हो जाएगा, हमरे प cos theta, cos theta is equal to 1 upon sec theta, quote theta is equal to cos theta upon sin theta, 10 theta, sign upon cos है, तो quote क्या हो जाएगा, cos upon sign, simple, चलो, यह सबसे important, जो चीज है, आपकी वो यह है, सबसे important चीज है, जिसको यह नहीं पता, it means, वो 0 है, जो यह आपका triangle हो, suppose आपके पास एक angle यह है, और मैं कहरा हूँ, आपके पास suppose यह theta angle है, तो theta angle के सामने जो होता है, वो perpendicular, मैं लिखा opposite to the angle, कौन सा angle, मैं इस angle की बात कर रहा हूँ, opposite to the given angle के सामने, perpendicular, with angle, angle के साथ, angle के साथ, खुन होगा, यह side होगी, यह side क्या होगी, हमरे प पास क्या होगा, hypermuse, यह आपके जो है, जो 2021 exam है, ठीक है, जो COVID-19 के विए syllabus कम किया गया, उसमें यह topic भी नहीं आ रहा है, complementary angles, घ्यान से देखोगी, तो मैंने आप यालो स्टिक किया हुआ है, मैंने नोट सारे के सारे इंशारों क्लासी पे सर डाले हुए है, आप वहां से निकाल सकते हो, telegram channel से, ठीक है, so sign 90-theta is equal to cos theta होता है, 1090-theta is equal to cos theta, cos 90-theta is equal to sign theta, cos 90-theta is equal to sec, cos 90-theta is equal to sec, cos 90-theta is equal to 10, and sec 90-theta is equal to cosec, बट यह आपका 2021 session exam में नहीं आ रहा है, so बाकी चीज़े आपने clear हो गई, notes, आप quick reason कर पा रहे हो, हाना, मज़े आ रहे हैं आपका उसी class म हैं, so मैं बात करता हूँ, अब आगे chapter number 9 की, chapter number 9 में हमारे पास दो ही चीज़े काम की हैं, अगर आपके पास, suppose यहाँ पे आ बैठे हो, यहाँ पर आप बैठे हो, और मैं कहा रहा हूँ, आपको उपर देखना है, means angle of elevation, तो आपका जो angle बनेगा, वो base के साथ बनेगा, यह angle बनेगा, और यह angle को क्या बोलूँगा, मैं theta बोलूँगा, clear है, अगर suppose आपके पास, आप यहाँ पे बैठे हो, ऐसे question आएंगे आपके पास, एक पेड है, पेड से नीचे देखा, उपर देखा, building है, tower है, ऐसे question आएंगे आपके पास, कर चुके हैं आप, तो यहाँ पे ब elevation, जब उपर देख रहे हैं, angle of depression, मींस नीचे देख रहे हैं, तो हमने यहाँ बैठके नीचे देखा, तो depression बनेगा, वो भी horizontal line के साथ, ना कि इसके साथ, तो please, यह important point था आप लोगों के लिए, बच्चे बहुत गलतिया करते हैं, बहुत जादा गलतिया करते हैं आपे, ब और circle में suppose, आपने एक line draw की, जो कि tangent है, tangent मींस टच करते हुजा रही है, तो जो radius होगा, circle का radius, दो यह radius है, और यह tangent है, तो radius and tangent हमारे पास 90 degree angle बनाएगा, वही बात लिखी हुई है, मैंने, tangent at any point of a circle, is perpendicular, perpendicular means 90 degree to the radius through the point of contact, the second theorem का कहती है, अगर आपके पास सब एक circle और बाहर करोगे, तो वो tangent मनेगी, और वो angle हमें 90 degree देगी, ठीक है, तो यह दोनों हमारे पास tangent होगी, main चीज़ क्या कहा रहा है, कि जो p q distance है, वो p r के equal होगा, यह बात कहारी है, theorem number 2, circles में, ठीक है, आपको proof करनी आ सकती है, बाकी theorem statement आपको लिख दिया है, पाय थोगरा theorem का use होता है आपकी इस chapter में, तो पाय थोगरा आपको हर बच्चे को पता है, कि right angle triangle होगा, तो P, B और इसके आखसा में hypotenuse, तो hypotenuse का square is equal to perpendicular का square plus base का square, ठीक है, अब भूचिज यो chapter number 10, अब हम बात करते हैं, chapter number 11, chapter number 11 में कुछ formula है नहीं, क्योंकि construction है, तो construction में क्या formula र्याद करोगे अप, ठीक है, तो बात करते हैं, chapter number 12 की, chapter number 12 की आगा है, हमारे पास area related to circles, तो area of circle क्या होता है, pi r square, देखो सारे formula जरिवाइज कराने वाला हूँ, area of circle is equals to pi r square, perimeter of circle 2 pi r, या 2 r वो क्या करते हैं, d, तो हमारे पास area of circle क्या हो जाएगा, यह perimeter of circle 2 pi r, अब हम बात करते हैं, इसकी, देखिए, आपके पास 2 segment होते हैं, जो code बोल देते हैं, code और circle के साथ जो आता है, वो हमारे पास segment होता है, पर sector में हमारे पास center include होता है, तो major sector कौन सा होगा, जो बड़े वाला portion होगा, minor sector कौन सा होगा, जो हमारे पास छोटा वाला होगा, तो यह हो गया minor sector, major sector, major segment और minor segment, please आप इन दोना में difference समझे, difference होता है, formula म बात करता हूँ, suppose मैंने कहा, यह सवाले angle का निकाल दीजिए, तो area of sector of angle theta क्या हो जाएगा, theta upon 360 into में, अगर area निकाल रहा हूँ, तो into में pi r square करूँगा, या दखना है, अगर पुछा जा, length of arc of angle theta, length of arc means, यहां से लेके यहां तक, यहां से लेके, यह जो black line है, यह line, A से ले कर रहा है, वो हमारे पास हो जाएगा, length of arc of angle theta, अब हम बात करते हैं, इस portion की, arc of segment, APB, क्या हो जाएगा मेरे पास, area of sector minus area of triangle, मैंने कहा, इस वाले portion का area निकाल दीजिए, तो क्या हो जाएगा, पूरे sector का area निकाल दीजिए, पूरे area of sector में से, इस area का triangle को निकाल देंगे, त formula और होता है, इस triangle का area निकालने का, अगर ये radius r है, सपोज आपको दिखनी रहा, कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं समझा रहा हूँ, सपोज ये radius r होगा ही, क्योंकि circle है, तो इसका formula होता है, r square by 2 into sin theta आपको पता है, ठीक है, तो r square by 2 into sin theta, ये भी area of triangle निकाल के देगा, ये मैं राइड होती है, ठीक है, so this is your all about chapter number 12, hopes आपको पसंदाया होगा, मजा रहा होगा, अब हम बात करते हैं, chapter number 13 के सभी formula के बारे में discussion करते हैं, आज आपकी class non-stop चलेगी, क्योंकि ये class है ही important, chapter number 13, surface area and volume, सबसे ज्यादा formula आपको परेशान नहीं होना है, surface area and volume में क्या होगा हमर सारी sides equal होती है, तो CSA क्या होता है, हमरे पास, curved surface area, LSA क्या होता है, lateral surface area, दोनों बाते सेम होती है, और इसलिए में दोनों चीज़े सेम लिख भी है, TSA क्या होता है, total surface area, तो cube का हमरे पास क्या हो जाएगा, CSA, LSA, जो side में होता है, cube के हमरे पास 4 side होती है, 1, 2, और 1 पीछे हाइट अलग अलग होती है तो उसमें क्या बात करें हैं हम CS से और LH से क्या होगा हम चार साइड स्क्वाइड करेंगे एक दो तीन और चार तो टू इंटू एल प्लस बी इंटू में है और यह हमारे पास हाइट है तो CS से और L से क्या होगा हमारे पास टू पाई आरे चाना यह तू पाई आर और यह हमारे पास क्या हो जाएगा एच प्लस या इसकल तू आर क्या बोल देंगे तो पाई डी एच हो जाएगा टोटल सर्फेस एरिया क्या होगा हमारे पास देख 2 pi r square plus 2 pi r h जब 2 pi r common निकालेंगे तो r plus h volume की बात करेंगे तो pi r square h होता है पर इसको जब r को d y जब आप पता है कि d is equal to क्या होता है मेरे पास 2 r तो मैंने radius को diameter में convert किया तो pi by 4 d square h हो जाएगा बात करते है कोन की कोन हमरे पास क्या होता है cse और lse is equal to pi r l ठीक है pi r l l होता क्या है slant height होती है यहां सी जो inclined height होती है वो होता है slant height यह होती है कौन की height यह होता radius तो cse rl से क्या होगा pi r l l की value क्या होगी pi thoracic theorem से r square plus h square e se क्या हो जाएगा मेरे पास pi r into में l plus r कैसे pi r l तो हमारे पास cse होगा अब इन चीज़ों को बाद हम देखेंगे पहले मैं और चीज़े cover करा देता हूँ आपको पहले सारे ऐसे formula's cover करा देते हैं उसके बाद हम उन चीज़ों पर आएगे side वाली चीज़ों पर so do not worry मैं कहा रहा हूँ do not worry about that मैं बात करता हूँ अब किसके sphere के sphere क्या होगा मेरे पास sphere कह रहा है कि cse rlse क्या हो जाएगा 4 pi r square और इसका total surface area भी दोनों same होगा sphere का ये ball है ball cricket वाली ball ये वो वाली ball है sphere volume क्या हो जाएगा 4 by 3 pi r cube 4 by 3 pi r cube hemisphere means हमने इसको आदा कट कर दिया अगर आदा कट कर दिया to 4 pi r square का क्या हो जायगा 2 pi r square 4 pi r square का आदा कर दिया to 2 pi r square total surface area 3 pi r square कैसे हुआ pi r square तो 2 pi r square थो हमारे पास था बठ हमने ये portion हमने और add कर दिया तो plus pi r square तो 3 pi r square हो गया volume क्या हो जाएगा 2 by 3 pi r cube इसका half कर दो ना तो 2 से डिवाइड करेंगा, जो 2, 2 जा, तो 2 बाई 3 पाई र क्यूग, तो हैमिस्फेर क्या हो गया, 2 बाई 3 पाई र क्यूग, देखो कभी-कभी इसे कोशन आ जाते हैं आपके एक्जाम में, टेस्ट में, तो प्लीज आप इनको धंग से समझ लें, यह हमारे पास एक होलो स रस syner द आपके पास इस जाएड अब हम से से आपे बीच में हमने होलो कर दिया, तो आपके पास उस साइड वाई बचेएगा, ठीक है, तो CSरल से क्क्या हो जाएगा, जो छोटे वाला से जाएड बाई ग्याज तो घोड़िगा हो गया, जो उपर दिख रहा है काला काला portion means π니까 vê r2 में से π . r sqe r मानस कर दिया means बढ़े वाले cylinder में से छोटे वाले मानस कर दिया तो ये भी 1 और 2 side हो गई ना तो 2 pi r sqe r में से 2 pi r sqe r मानस कर दिया बढ़े वाले cylinder में से छोटे वाला मानस कर दिया आर हमारे पास क्या चोटे वाला सिलेंडर, बड़ा आर क्या बड़े वाला सिलेंडर, तो पाइस को मन निकाल की यह आ गया, एक यह फॉर्मुला आपके जो 2021 एक्जाम में नहीं आने वाला, जो बचे 2021 का एक्जाम दे रहे हैं, उसको इसको बोलते हैं, फ्रस्टम, उस पेप ल ही हमारे पास वो होगी, बट पाई आर एल बड़े वाला, पाई आर एल छोटे वाला दोनों को अड़ कर दिया, तो पाई एल को मन निकल गया, टी ऐसे क्या हो जाएगा, यह दोनों दो चीज़े थे ही मेरे पास, साथ में हमारे पास उपर वाला सिर्कल बनेगा, पास volume हो गया ठीक है यह आपके first term था अब हम बात करते हैं इन formulas की जो key important है rectangle ऐसे इन चीजों को भी आपके exams में use होते है rectangle का area speedly करते है area is equal to length into breadth parameter is equal to 4 sides को जोड़ दो length plus length breadth plus breadth to 2 into L plus B square की बात करते है area क्या हो जाएगा A square क्योंकि side into side perimeter क्या हो जाएगा A plus A plus A plus A triangle की बात करते हैं अगर ऐसा triangle आए जिसमें आपके पास base और आपके पास height है तो area क्या हो जाएगा half into base into perpendicular देखो मैंने इस पे focus किया है perpendicular means आपकी base के height perpendicular होनी चाहिए area is equal to half into B into H perimeter क्या हो जाएगा A plus B plus C तो area क्या होता है? से पाक्ति है यह क्या होता है जहtime हो जोड़ा मजे लो मजे लो, parallelogram parallelogram में क्या होगा, area क्या होता base into height, ये हमारे पास base है और ये हमारे पास height है, height क्या होनी चीए perpendicular होनी चीए, याद रखना होगी मेरी वाद height क्या होनी चीए, perpendicular तो area क्या हो जाएगा, base area into height, that is perpendicular into h, perimeter क्या, इन चारों को जोड़ दो, सारी sides को जोड़ दोगो तो parameter, तो a plus a 2a, b plus b 2b, तो 2 into a plus b, parallelogram खतम, rhombus rhombus, अगर ये diagonal d1 है, और ये diagonal d2 है और पता है, सारी sides equal होती है, rhombus में rhombus में क्या, square को धक्का मार दो कोने से ये square था, धक्का मारा, तो यह सबन गया, simple, समझा है, तो rhombus क्या हो गया, area is equal to half into diagonal 1 into diagonal 2, ये rhombus का formula है, area निकालने का formula, parameter क्या हो जाएगा, सारी side को जोड़े मजे लो, मजे ले लिए, मजे ले लिए, अगले चलो, trapezium, trapezium में क्या होगा, हमारे पास, area is equal to half into height, याद रखना, जब भी हमें हाइट के बाद करो, perpendicular होती है, perpendicular होती है, किसके, base के, perpendicular means, 90 degree angle बनाईगी, तो half into h, अगर आपको मेरी speed थोड़ी तेज लग रहे हैं, तो आप speed को कम कर सकते हैं, YouTube में option आता है, ठीक है, so don't worry, so हमारे पास half into h into a plus b, a plus b means sum of parallel side, जो side हमारे पास parallel होगी, कि आप क्या करने वाले, इन दोनों sides को आप जोड़ दो और मजे लो, half into height into sum of parallel sides, या parameter क्या हो जाएगा, सब को जोड़ दो, a plus b plus c plus d, जोड़ और मजे लो, semicircle, circle को आदा काट दिया, तो circle का area क्या होता था, pi r square, बट semicircle का, दो से भाग कर दो, simple, pi r square by 2, perimeter क्या होता था, circle का, 2 pi r, 2 pi r होता था, circle का perimeter, बट, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, semicircle, तो semicircle क्या हो जाएगा, हमारे पास, 2 pi r by 2 तो होग रही होगा, साथ में हमारे पास, यह जो line up को दिख रही है, यह पी जोड़ होगे, r यह और r यह, तो r और r, 2 r, हमारे पास, 2 r क्या हो गया, add हो गया, तो it means pi r plus 2 r, clear है, so this is your chapter number 13, सभी formulas मैं इसके अंदर discuss कर दिये हैं, अब मैं बात करता हूँ, last second chapter that is chapter number 14, statistics, statistics पर आते हैं, mean निकालने का तरीके 3 है, mean निकालने का तरीके 3 है, पहला तरीका क्या है, direct method, उसमें क्या बोलते हैं, sigma fy, xi, यह पॉन में, sigma fy, simple है, बट lambda पर जाता है, कभी, कभी जब अच्छा कोशन आ जाता है, तो इसको सोड़ा कम use क्या करो, second क्या आता है mean, जब हमारे पास assumed mean method आता है, उसमें assumed mean क्यों है, क्योंकि जो a है, जो xi यादा रहा है, उसमें xi में सम बीचवाली value, हम उसको a मानते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, हमारे पास assumed mean method, और यह जो di है, इससे का नम deviation है, इसको हम deviation बोलते है, di को xi minus a, यहां से मेरे पास di कैसे निकलेगा, xi minus a से, a का है, मेरे पास xi के middle value, इसका formula क्या हो गया, a plus sigma fi, di upon में sigma fi, clear है, यह formula लगा होगे, di निकालोगे, a आपको पता, सब कुस पता है, मजे लो, यह formula yellow mark की होगा है, yellow mark means, आपके 2021, 2021 exam में नहीं आने वाला, step deviation, कुछ नहीं किया, कुछ भी नहीं था, simple था, बलकि easy method और था, पता नहीं क्यों अटा दिया, इससे, असानी से question हो जाता, बट फिर भी इसको अटा दिया, पता नहीं क्यों, so, चलो, कोई नहीं हटा दिया, तो हटा दिया, तो, बट फिर भी देख लो, a plus sigma fi, ui, upon sigma fi, इन्टो h, बैस, di जगे हमरे पास क्या, ui होगा, ui की जगे, कुछ नहीं किया, अगर देखो, ध्यान से देखो, अगर इसको मैं यहाँ पर put करूँ, तो सोचो, h से h कट जाएगा, बात तो भी पड़ेगी हमरे पास, यह चीज़ को फॉर्मले में आपको h नहीं दिखेगा, बट जहाँ पर h नहीं दिखेगा, फॉर्मले में, it means आपके पास यहाँ पर h नहीं होगा, ठीक है न, so यह देख लेए न, mode, mode क्या होता है, हमरे पास, maximum number of frequency है न, तो इसका फॉर्मला क्या होता है, lower limit, यह L क्या होता है, lower limit, frequency means जो आपके पास model class होता है, उसकी frequency, minus F, means उससे पहले वाले class की frequency, अप उन में 2F1 minus F0 minus F2, ठीक है न, पता है न, model class और h हमरे पास क्या होता है, s तो हमरे पास class size ही होता है, so lower limit, plus F1 minus F0, और यह हमरे पास, आप उन में 2F1 minus F0 minus F2, median, median की बात करते हैं, चलो फटा-फट, median का फॉर्मला क्या होता है, हमरे पास L plus N by 2 minus PCF, देखो, बुक में लिखा होता है, CF, cumulative frequency, CF means cumulative, लिख देता हूँ, cumulative frequency, बट मैंने यहाँ पे मैंने इसमें बच्चों क्या आद कराता हूँ, previous है न, जो इससे पहले वाली जो है, वो पहले वाली, मैं इसको हैंने आद कर लो, पहले वाली, जो frequency modal class की होती है, modal class से पहले वाली frequency होती है, वो वाली PCF होती है, आप इसको CF याद करो, PCF याद करो, हमरे पास N plus 1 by 2, यह आप जानते हैं अच्छे तरीके से, और अगर N हमरे पास even हुआ, तो median क्या होगा, हमरे पास N by 2 plus 1, ठीक है, तो N by 2 plus 1, अब हम बात करते हैं, यह आपके पास एक formula भी आता है, कभी कभी, suppose एक number में दे देता है, median दे दिया, mode दे दिया, बताओ mean क्या होगा, formula में डालो मजे लो, 3 median is equal to mode plus 2 mean, 2 mean, 2 mean, 2 mean, अरे 2 means मैं इसलिए tone में बोल रहा हूँ, गंधी tone में, ताकि आपको याद हो जाए, तो गंधी tone सुन लो, 2 mean, 2 mean, 2 mean, 2 mean हैं तो 2 mean, तो 3 median is equal to mode plus 2 mean, अब हम बात करते हैं, इस कारू कि यह आपका graph से, आपका इस exam से हट चुका है, यह यह यलो मार्क किया हुआ है, तो यह हमरे पास क्या होता, x और y होता था, यह less than oju curve, यह more than oju curve जाती था नीचे के तरफ, यह उपर के तरफ, तो इन दोनों के जहां मिलती थे, यह हमें x-axis पर क्या देते थे, median देते थे, क्या देते थे, हमें median देते थे, अभी आपके 2020-2021 exam में नहीं आने वाला, तो अब हम बात करते हैं, probability की final chapter, मैं इसमें सारे points लिखे हैं, जो जो आपको चाहिए, जो जो आपको चाहिए, तो मेरा नाम है this one, और मेरे contact number है this one, अगर आपको कुछ contact रणना हो, तो contact कर सकते हो, but only on WhatsApp, ठीक है, so chapter number 15 की बात करूँ तो, probability की full form क्या होती है, number of outcomes, जो मिल सकता है, और सब कुछ, जो मिला, आप उनमें सब कुछ, यह जो करते हैं, और probability of E bar, E bar को हम क्या बोलते हैं, compliment, compliment of event E, or is equal to EF and not EV बोल देते हैं, यह जो मिलाब कि event आपका E नहीं हो रहा है, इसको क्या बोल देते है, probability of E bar, impossible event हमर रपस क्या होता है, उसमें probability 0 आती है, बोर्ड के अग्जाम में, question में आगे पूछ लेगा, probability of impossible event, आपको लिखना होगा 0, जब कुछ हो ही नहीं रहा, जब probability कुछ हो ही नहीं रहा है, तो 0 हो जाएगी, sure event, अब जब हो ही रहा है, पर 100% हो रहा है, कुछ नहीं कुछ certain event भी बोल देते हैं, उसको हम probability क्या बोलते हैं, 1 बोलेंगे, probability आपके हमेशा 0 से लेके 1 के बीच में होगी, आपके पास card होते हैं, 1, 13, 13, 13, 13, 13 होते हैं, hertz के से मैंने लाल बना दिया, diamond भी आपके लाल होते हैं, इसलिए मैंने ये बना दिया, club आपके पास steady होती है, speed आपके पास हुकम होता है, इसमें हमेरे पास ace, king, queen, jack, jack को आपके नेवज भी बोल देते हैं, बट यह से बहुत कम होता है यूज इसका, 10, 9 से लेके 2 तक, 1 नहीं होता, 1 के जिगा हमेरे पास ace होता है, यादा रहे हैं चीज़ें, ace, king, queen, jack, ये फिन नेवज, ये तेहरा, ये तेहरा, ये तेहरा, ये तेहरा, ऐसे ही, अब इसमें बात करूँ, face card, face card means, जिस पे picture बनी हुई है, जिस card भी photo बनी हुए है, आपने देखा होगा, king की पत्ते पे, जो पत्ता के का होता है, उस पे ऑमरे पास photo बनी हुई हुए, राजागी, रानी की, और फिर जैक की, तो jack, queen, king, हमरे पास, 3 हमरे पास face card होगए, तो totल कितने होगए, 3, 3, 3, 3, तीं चोक, 12, तो totल कितने होगए, हमरे पास face card, 12 होगए, टोटल लाल पत्ते कितने होगए, 26, 20- 26 हर्ट के पत्ते कितने हो गए 13 === 1-2-3-4還 COVID-1 28 कितने हो गई 12य हो गई 23- yथी को जतनी हो चाहिए मैंने कहा 2 भर उचाला अगर सिपोज मैंने काड को DC को DICE मतलब लुडो खेलन वाली गोटी from the Kalak to Six sagtail और जैस को अगर मैं 34- चाहिए अगर मेरे पास तीन डाइस केस वह हैं तो six की पावर क्यूब कर देते हैं दो सोला जाता है इसको पूर कर देते हैं अगर चार वर उचालते हैं तो six dice को दो बर उचाला तो यह हमारे पास possible case बनते हैं आप पढ़ चुके हैं काफी बार तो these were the dice cases यह हमारे पास face card हो गया यह court इसको हम court card भी बोलते हैं इसको picture card भी बोलते हैं face, court, picture ठीक है और मैं बात करूँ आपके पास coin की अगर suppose मेरे पास एक coin है इसमें क्या होगा head होगा या tail होगा आपने उच्छाला तो टोटल केतने case होगे दो case होगे अगर मैं coin two times चालू तो चार case बनेंगे suppose head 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 a tail tail head tail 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 और अगर coin हमारे पास three times होँगे तो कुछ नहीं जितनी बार उचाल होगे तो उसकी क्यूब कर देना अगर four times चालेंगे तो टू की पार four कर देना five चालेंगे तो की पार five कर देना ऐसी आपके पस possible cases आते रहेंगे और आते रहेंगे और आते रहेंगे तो ठीक है होप सो आपको आजी क्लास पसंदाई होगी तो share this video to everyone ठीक है ताकि कि किसी को कोई प्रोब्लम ना हो और अगर फिर भी आपको कुछ प्रोब्लम है कोई डाउट रहे गया है तो प्लीज आप comment बोक्स में comment जरूर करें don't forget to subscribe because ऐसी updates आपको मिलती रहेंगी और ठीक है बाकि जो mathematics की class 10th chapters है वो आपको infero classes जो आपकी playlist है वहाँ पर देख लीजेगा वहाँ पर आपको मिल जाएंगे ठीक है so hope so आपको आज ये class पसंदाई होगी मजा आया होगा ठीक है and overall आपको आज मेरी आपको मेरी ये painting पसंदाई होगी yes or no ठीक है so मिलते है next class में तब तक के स्वास्त्राइए में स्वास्त्राइए बाई बाई टेक केर आप